नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Higher Education में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त राहुल। और आज की जो हम चर्चा करने जा रहे हैं CUCET से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत CUCET central university common entrance test implement किया जाना था सेशन 2021 के अंदर। ड्यू टू पेंडेमिक सिचुएशन और कोरोना काल के चलते ये इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया। अब जो सेशन स्टार्ट होने वाला है 2022 के अंदर, इसके अंदर 41 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा उसको CUCET बोला जाने वाला है। तो हम डिटेल में चर्चा करते हैं कि क्या अपडेट है अभी इसको लेके और किस तरीके से नेक्स्ट ईयर एडमिशन प्रोसेस पूरा चेंज होने जा रहा है या फिर होगा या नहीं होगा, पूरी पॉसिबिलिटी के बारे में आज हम बात करेंगे। जो ये मैंने रेफरेंस लिया है ये times of India dot com की तरफ से लिया हुआ है। ये आर्टिकल रिसेंटली पब्लिश किया गया था वेबसाइट पे। तो इसमें इन्होंने लिखा है कि भाई आप लोगों का जो CUCET conduct होने वाला था 2020 में, अ, 21 में, तो पेंडेमिक की वजह से वो कंडक्ट नहीं हो पाया, लेकिन अब इसके ऊपर चर्चा की जा रही है। और यहाँ पे ऐसा भी लिखा गया है कि इसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो साल में दो बार कंडक्ट होने की है, और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, और ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अंदर में आता है। The computer based common entrance test for central universities which includes the likes of JNU, BHU, Delhi University would comprise of 3 hours testing divided into 2 sections. तो ये 3 घंटे का एग्जाम होगा जिसके अंदर में बहुत ही बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़, जैसे कि आप नाम पढ़ पा रहे हैं, JNU, BHU, Delhi University participate करने जा रही हैं। और इसका नाम होगा कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट, जिसका फर्स्ट सेक्शन, मतलब इस एग्जाम के सेक्शन को दो पार्ट में डिवाइड करा जाएगा। पहला होगा कॉमन एप्टीट्यूड जिसके अंदर 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, और जो सेकंड पार्ट होगा वो डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट होगा जिसके अंदर 30 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और इसमें होता क्या है कि आपका जो कॉमन एप्टीट्यूड होता है इसके अंदर 4 सेक्शन पूछे जाते हैं, English language and comprehension, general awareness, logical reasoning and quantitative aptitude. ये 4 सेक्शन इसमें पूछे जाते हैं जो कि एक कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट कहलाता है। और डोमेन स्पेसिफिक में क्या होता है कि आपके जो, अ, कोर्स के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे कि आप BA in history honours apply कर रहे हैं तो आपसे हिस्ट्री रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे सेकंड पार्ट के अंदर। तो इसके अंदर होने क्या वाला है कि जितने भी कोर्सेज हैं अप्रॉक्सीमेटली सभी कोर्सेज के लिए आपका ये CUCET अपकमिंग ईयर के अंदर कंडक्ट होने वाला है। तो, अ, इसके लिए अभी फाइनलाइजेशन चल रही है। According to the sources, the ministry is finalising the proposal based on the report of committee setup by UGC and the admissions to central university of 2022 and 23 will be based on CUCET score. तो आप अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर लीजिए। होना तो ये पिछले साल ही था, मतलब 2021 के अंदर ही था, लेकिन अब ये 2022 के अंदर फाइनलाइज हो जाएगा।
And the ministry is ready to implement the CUCET from 2022 as planned under the National Education Policy 22, uh, 2020. The detail and the uh, dates will be worked out soon. The ministry is planning to announce the details as early as possible so that the candidate and university get time to prepare, said officials. तो जहाँ तक है इसकी जो डेट्स है वो दिसंबर एंड तक आपकी फाइनलाइज कर ली जाएंगी और आप लोगों को बता दिया जाएगा कि भाई कैसे कैसे आपका एग्ज़ाम होगा और कब आप लोगों को अपना एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर देनी चाहिए। वैसे तो आप अभी से इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि आपको पता तो चल ही चुका है कि 99% पॉसिबिलिटी है कि CUCET इस साल कंडक्ट होगा। और देखते हैं इसके ऊपर अब कैसे LATEST UPDATE आती है। जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। तो CUCET से रिलेटेड जितने भी इन्फॉर्मेशन है आपको इस चैनल पे मिलती रहेंगी, from preparation to important updates to your course details, सब कुछ आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। कहीं पे भी आपको इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है। अगर आप क्लास ट्वेल्थ के अंदर हैं तो डोंट टेक इट लाइटली, आपको इसके ऊपर वर्कआउट आज से ही कर देना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशनल कंटेंट के साथ। Thank you so much.